हेलो फ्रेंड्स, मैं वैभो सिंग वंपी, आप लोग को अपने यूटूब चैनल वैभो मैथमेटिक इंस्ट्यूट में स्वागत करता हूँ और काफी दीनों के बाद आज मैं फिर से अपना एक वीडियो आप लोग के विचला रहा हूँ और वो टोपिक होगा घड़ी यानी कलोग का और आप लोग एक बेदरिन कॉंटेंट देखने को मिलेगा और आज हम लोग घड़ी यानी कलोग में पहले वाले हैं कोड़ी दूरी ध्यान दिजेगा एक important topic है बहत्रीन content दिखने को मिलेगा शुरू से अन तक वीडियो को देखे और पसंद है तो like करें, share करें और channel को subscribe करें ताकि हमको आगे वीडियो बनाने के लिए motivation मिल सकें और जितना वीडियो बनाएंगे एक दम content तो आपको लजबा मिलेगा, एक दम बहत्रीन content के साथ आपको वीडियो देखने को मिलेगा तो चलिए चलते हैं हमारा भोड़ पे आते हैं कि हम लोग का आज का topic हमने लिखा है घड़ी और घड़ी में भी हमारा पहला आज का topic होगा कोड़ी दुरी यानि angular distance काँछा topic होगा तो कोड़ी दुरी यानि angular distance अब चलिए देखता है कि घड़ी होती कैसी है तो मान लेजी ये एक घड़ी है ध्यान देने वाली बात है यहाँ पे 12 होता है यहाँ पे 6 यहाँ पे 3 और यहाँ पे 9 और 12 के बाद एक 2 3 4 5 7 7 7 9 10 और 11 हो अब एक बात आपको बता दें कि यहाँ पे बावू 360 डिगरी का एंगल बनता है कोई भी पूछेगा कि घड़ी के पूरे center में कितने डिगरी का एंगल बनता है तो 360 डिगरी का एंगल बनता है भुलने वाली कोई ब्याद नहीं यानि हम कहना चाहें तो एक बात कह सकते हैं घड़ी की कोई भी सुई अगर पूरे एक चकर लगाती है तो 360 डिगरी का एंगल बनाती है आपसे कहा जाए कि मीनट की सुई एक चकर में कितने डिगरी का एंगल बनाएगी या सेकेंड की सुई हो जब एक चकर की बात करेगा तो एक चकर में 360 डिगरी का ही कोड बनाएगी अलब कोई कोड बनने वाला नहीं है चाहे मीनट की सुई हो चाहे आवर यानि घंटा की या फिस सेकेंड की सुई हो यह एक घंड एक चकर में 360 डिगरी की ही कोड बनाएगी तो आईए देखते हैं और आज का हम सबसे पहला टोपिक पढ़ते हैं कोण ये दूरी में कि कोण ये दूरी में हम पढ़ेंगे घंटे की सुई के बारे में किसके बारे में पढ़ेंगे बाबु अब हमने काखा कि कोई भी सुई अगर एक चकर पुरा कर ले तो कितना डिगरी का एंगल बनाती है 300 स्टार्ट डिगरी का एंगल बनाती है अब घंटे की सुई की बात करेगा तो एक बात हमको बताएए कि घंटा की सुई एक घंटा में एक घंटे की सुई एक चकर लगाने में कितना समय लेगी तो घंटा की सुई अब एक घंटा का सुई है एक घंटा होगा तो एक बजे दू घंटा होगा दू बजे तीन घंटा तीन घंटा तीन बजे चार घंटा चार बजे पाँच पाँच चौछ पता चलेगा कि घंटे की सुई 12 गंटे में एक चकर लगाती है। और मैंने ये कहा, कि एक चक्र में लगाने के बाद, कोई भी सुई हो, कितने डिगरी का एंगल बनाती है, तो 307 डिगरी का एंगल बनाती है, एक घंटा की सुई की बात करे, मीनट की सुई की बात करे, सेकेंड की सुई की बात करे, और एक चक्र की बात करेगा, तो एक चक्र में कितने डिग्री का एंगल बनाएगी तीन सो साथ डिग्री का एंगल बनाएगी अब एक बात हमको बताए एक घंटा में कितने मीनट होते हैं साथ मिनट यह आपको बात पता होगी कि एक घंटा में कितना मिनट होता है तो साथ मिनट होता है तो एक बात हमको बता ये कि बारह घंटे में कितना मिनट होगा तो बारह गुने साथ मिनट होगा कि नहीं होगा और बराबर तिन सो साथ दिगरी हो सकता है तो क्या को सकते हैं बाभू कि इसलिए एक मिनट में कितना डिगरी तो 360 बटा में 12 गुने 60 यानि 66 और 6 दूली 12 यानि एक बटा दूली ध्याम रहेगा कि कोश्चर बे ज्यादा आज को ध्यान रटे का हो सकता नहीं है ध्यान देना है कि खंटे की सुई 12 गंत में 306 और 1 मिनट में कितना डिगरी तो 1 बटा में 2 दिगरी यानि आसानी याद कर सकते हैं कि घंटा की सुई एक मिनट में कितने डिगरी का खोण बनाती है एक बटे दू डिगरी का खोण बनाती है इसको एतना वियाद रखना है इक गणा मतलब जैसे ही पूछा जाए कि घंटा की सुई एक मिनट में कितना डिगरी का अंगल बनाती है तो एक बटा दू डिगरी का या पूछा ले घं अब कहा दिया जाए कि घंटा की सूई 55 मिनट में कितने डिगरी का खुण बनाएगी तो 25 बटा दूर यानि 27 कुंडां के एक बटा दूर डिगरी का खुण बनाएगी एक दम आसान भासा में आपको यह कोस्चन मिलेगा एक दम आसान कॉंटेंट के साहा आप देखिए बहु एक चक्र लगाती यानि 12 घंटे में कितने डिगरी का इंगल बनाती है 307 डिगरी का इसलिए एक मिनट में एक बटा दूर डिगरी का एंगल बनाएगी यह बात लखना है तो चलिए आग दिखते हैं कि हमने पहले पढ़ा घंटा की सूई इसके बाद हम देखते हैं कि मीनट के बाडे में देखते। मांगली जी यही मीनट का सुई है गो मिन आठ नौ दस दू आते आते दस यानि इसी तरीके से चलते हुए अगर एक चकर लगाती है तो मीनट की सुई के बारे में हम कर सकते हैं कि साथ मीनट साथ मीनट यानि इसको बोले तो एक धंटा में ये एक चकर लगाती है मीनट की सुई के बारे में कि मीनट की सुई अगर ये पूरा चलती जाती है तो साथ मीनट यानि एक घंटे में एक चकर लगाती है अब जब एक घंटा में एक चकर लगाती है तो ये भी तो कर सकते हैं कि साथ मीनट में कि ये कितने डिगरी का अंगल बनाती होगी तो हमने कहा कोई भी सुई हो अगर एक चकर लगाती है तो कितने डिगरी का एंगल बनाएगी मेरे भाई तो 360 डिगरी का एंगल बनाएगी तो कह सकते हैं कि एक मिनट में कितने डिगरी का एंगल बनाएगी 6 डिगरी का घंटे की सुई एक मिनट में कितने एंगल बनाती है एक बटा दूदी देली लीता बच गया है सेकेंड का सुई को सेकेंड का सुई ध्यान दिजिया तो कि सेकेंड कि सुई के बारे में आप से कूछा है एक जो elf कोई कि एक चक्र की बतला हो और फोटल सुटेंगों साइट सफस Way नियुक्र के nourpada जो करोए किक हमाने की सिर्थ यह एक चक्र लगाना सुरू करती है और किसा पीदधी मुल्ना किस सब्सक्राइफ,... सब्सक्र Quick सेंगे सब्सक्र ऊब्सक्राइफ.. यादि एक मिनट में और एक चत्कर में कितने डिशन मांद बात तर जिस पकिष्जाट में, जब 360fed calendar बानाती है तो एक सेकेंड मरी तो एक इव्योड में कितने डिश्टा बनाएगी हां तीस्रा ताली बात थिव्यो कर एक एक मिनटे साथ डिश्टानकी सुई एक मिनटे में पर सिर्फ छेट गडिगर ध्यान रहेगा एक तंदम स्वाफिक इंपोर्टेट थीनो बातों इंपोर्टेंट है फोर्ट्र बनाने के लिए ठीक है चलिए दुसरी बाद देखते हैं मेरका दी इसको ध्यान दीजेगा इस्प्रियन सट लेना हुआ ले लिजेगा और फिर इसको हटाते हैं ध्यान देना है कि हम आगे देख रहे हैं एक कुस्चन और आपसे हम कुस्ते हैं आपने तीर बाते पढ़ा एक आपने पढ़ा क्या ध्यामी की घंटा का स्वी, एक आपने पढ़ा की घंटा की सुय के बारे में। दूसरा आपने पढ़ा मीनट की सुई के बारे में और तिसरा और important topic आपने पढ़ा second की सुई के बारे में दूसरी बार में मीनट की सुई के बारे में और तिसरी बारे में हमने आपको पढ़ाया सेकेंड की सुई के बारे में और एक मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाएगी तो एक बटा दूर डिग्री का हमने यह पढ़ाया एक लाइन में याद रखेगा कि घंटा की सुई 12 गंटे में 361 मिनट में एक बटे दू दूसरी बात हमने क्या पढ़ाया ध्यान दीजिए हमारी बातों को एक दम एक स्थेप के बारे में बताएंगे दम खुल के बताएंगे समझ में भी आएगा मिनट की सुई के बारे में हमने यह कहा कि एक घंटे में 360 दिग्री का एंगल बनाती है यह भी बात बिल्कुल याद है हमको लगता है याद होगा याद हो गया होगा अभी तब ध्यान सेकेंड की सुई के बारे में हमने यह कहा कि एक मिनट में यह 306 दिग्री का एंगल बनाती है और एक सेकंड में यह 6 दिग्री का एंगल बनाती है इस टोपिक को भी याद होगा चिक है कि इन तीनों स्वी में सबसेतेज कौन चलता है। हमने पुछा आपसे पहला कोस्चन ये कि सबसेतेज कौन चलता है। कौन चलता है? hepportent questions है कि आपसे एक छोटी सी question हम पूछ रहे हैं कि घड़ी में धंटा की स्षूई में सबसे तेज कौन चलता है? तो आपका answer होगा, कि सेकेंड का स्षूई सबसे तेज चलता है? kis का स्षूई तेज चलता है? तो आपके यह गाँ, सेकेंड का और उसके बाद मीनट का और उसके बाद घंटा का यानि सबसे सुलो कौन चलता है घंटा का सुई चलता है और सबसे तेज कौन चलता है सेकेंड का सुई चलता है तो आपसे एक important बात और मैं गुष्टा हूँ कि अगर second की सुई मीनट की सुई से तेज चलती है तो कितना गुना तेज चलती है अगला important point कि second की सुई अगर मीनट की सुई से तेज चलती है तो कितना गुना तेज चलती है तो ध्यान देना है कि जब second की सुई एक मीनट में 360 डिगरी का खोण बनाती है और घंटे की सुई 1 गंटा में 307 मीनट सेकेंड की सुई हमने देखे ध्यान दीजेगा हम देखा second की स तो हम चाहे तो इसकी 1 घंटे को कितना बना करता है अब जो दूरी सेकेंड की सुई एक मिनट में तय करती है वही घड़ी मिनट की सुई वही दूरी कितने मिनट में तय करती है यारी कल सकते हैं कि सेकेंड की सुई से इपोर्टेंड बात है सेकेंड की सुई से मिनट की सुई सेकेंड की सुई साथ भूना तेज है मिनट की सुई से सेकेंड की सुई साथ भूना तेज चलती है इंपोर्टेंट है याद रखेगा कि मिनट की सुई से सेकेंड की सुई साथ भूना तेज चलती है अब अगला बाद कि मीनट की सुई घंटा की सुई से तेच चलता है कितना कुना तेच चलता है तो देखें मीनट की जुई सुई साथ मीनट में 306 डिगरी का कोड़ बनाती है और जो घंटा की सुई है ये बाराग घंटा में कितना मीनट होता है वारा गुना स्ट करेगा तो 720 मिना, कितने मिनट है ते बाढ़े等等, साथ-बीस मिनट में 360 डिगरी का इतने क्मणे, पना नहीं कितना गुना सब्सक्राइब करें, कितना गुना तो 12 गुना तेज चलती है, कि मेstillता क्परी क्माघन क्माज क्मा दिद्ग देद कि मीनाट की जो सुई है मीनाट की स्वी किस से देश चलती है घंटे की सुई से और इतना गुणा तो शी्दा-गुणा कितना 5-125 के सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं कि 12 मीनाट की भूण है बारा गुनाट की सुई अगला इप्वर्टेंट यहां मेरे भात है है कि सेकेंड की जो सुई है उगंटा की सुई से कितना गुना तेच चलती है तो सेकेंड की सुई घंटे की सुई से ध्यान देना है कि सेकेंड की सुई एक मिनट में 307 दिग्री और घंटे की सुई 720 मिनट में 307 दिग्री और सेकेंड की सुई को 360 दिग्री की दूरी तय करने में कितना मिनट लगते हैं 720 मिनट यानि ये का सकते हैं कि जो सेकेंड की सुई है ये घंटे की सुई से कितना गुना तेच चलेगी में भाई ध्यान दिग्येगा कितना गुना तो एक मिनट ये 720 मिनट यानि कितना गुना तेच चलेगी 720 मिनट तीन बाते हमने आपको पढ़ाई क्या क्या ध्यान सब से तेज सुई कौन सब से किस सट जलता है से कर रस से किसे किस सब कह रहेगा । दूसरी बार्ट डुस्टी है घंटे कि सुई से कितना ऽूरा देज चलती है श्तरी बाट सेखन की जूशोई है घंटे की सुशोई से कितना गुन तेज चलती है तीनोh बाहरा रखनासर आप सरनार जी बाल रूदढ कोई दिमाक लगाने का प्रष्ता रहा है तीक है आगे थ्याद दीजेगा अगले टॉपिक पे आते हैं कुछ कोस्चन देखते हैं अच्छे ठीक है अगली बारी है कुछ कोस्चन देखते हैं कि कोस्चन किया है देखें कोस्चन देखते हैं कि दूर बजे से दू पंदला बजे के बीच एम कर देते हैं बजे के बीच मीनट की सुई मीनट की सुई द्वारा बनाया गया कुणिये दूरी ज्याद करे कुणिये दूरी ज्याद करे इस कोस्चन को ऐसे भी लिखा जा सकता है ध्यान दिजेगा इस कोस्चन को ऐसे भी एक जाम में लिखा जा सकता है या ध्यान देने वाली बात है कि इस question को हम लिख रहे हैं कि do am बज़े से do 15 am बज़े तक मीनाट के सुई में सुई में मीनाट की सुई किसको चेक करना है मीनाट की सुई को पहले की स्थीती की तुलना में कितने डिगरी का पौन बनाएगी कितने डिगरी का पौन बनाएगी दोनों question एक है हमने कहा कि दूस से do 15 am वहां पर भी दूस से do 15 am दोनों के बीच एक बार हमने लिखा है question में कि कोण ये दूरी जाद करे और दूसरा बार कि मीनाट की सुई पहले की स्थीती में कितने डिगरी का पौन बनाएगी जरा घड़ भड़ी में कई से होता है ध्यान दीजेगा हमने अभी अभी आपको बताया यहां पर बार चो तीन और नौव एक दू चार पांच साथ और आट और दस और एगार अब हमने कहा है कितने बजे से देखना है आपको दू ए एम से दू पंद्रह एम तब कितना तो दू बजे स दू पंद्रह एम क्या है जरा बोड़ पे ध्यान दीजेगा क्या है बोड़ पे ध्यान देना है ध्यान दीजेगा कि दू बजने का मतलब क्या हुआ मेरे भाई दू बजने का मतलब क्या हुआ कि मी घंटा की सुई दू पे और मीनट की सुई इस पे और आपको तो घंटे क किसको निकालना है मीनट की सुई को यानि हमको इससे कोई मतलब नहीं है अब जब दूब जा होगा तो मीनट की सुई चलते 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 काहां पहुंच जाएगी यानि जो तो कोड़ी दूरी है, और कोड़ी दूरी कितना है, तो सिर्फ यही है, कोड़ी दूरी, या फिर दोनों इस्तिती में, पहले की स्तिती में, मिनट की सूई, कितने डिगरी का कुण बनाएगी, तो पहले यहां थी, अब यहां है, यानि कितने डिगरी का बात हुआ, तो देख पंदरह मीनट घड़ी चली है और किसकी बात हमने किया है मीनट की सुई के बारे में तो मीनट की सुई के बारे में हमने आपको बताया था कि मीनट की सुई एक मीनट में कितने डिगरी का एंगल बनाती है छो डिगरी का तो पंदरह मीनट में कितने डिगरी का एंगल के केंद्रिये कौणlynn या पहले की स्थिति के तुलना में कितने डिगरी का कौन बनाएगी तो सिर्म मिनट की सुई के बारे में अब र connect आप देखना है कि मिन इट की कितना दूरी चली है तो सिर्फों को लगता है कि 15 मिनट दू-से-दू 15 मेन जाते कि कितना मीनट मिनट चली है तो सिर्फ 15 मिनट और आप जानते हैं कि मिनट की सुई है कोई एक मिनट में 6 डिगरी का कुण बनाती है तो 15 मिनट में 15 गुना 6 यानि 90 डिगरी का एंगल बनाएगे इसमें कोई दिकत नहीं होना चाहिए ठीक है आए लिखते हैं को सचन को जड़ा चेंद करते ह हैं मान लिजे कोश्चन आ गया कि 8 एम से 8 बज कि 45 एम बजे तक मिनट की सुई में पहली स्थिती की तुण्ला में कितना डिगरी का पुन बनाएगी या कोश्चन आ जाए कि 8 एम से 8 बज़ के 45 एम बज़े तक मीनट की सुई द्वारा बनाएगे केंद्रिये फोन का मात लिए या फिर 8 मा करके 8 पंदरा यहां पे कर दे 8 बारा कर दिया तब भी क्या होगा कोश्चन अस्थानी से बनेगा आठ बारा करने का मतलब क्या हुआ कि मीनट की सुई है वो क्या होगी आठ बारा बज़े मीनट की सुई कहा होगी तो दस के बाद होगी पंदरा के पहले होगी मान लेते हैं क्या होगी यहां होगी और फिर 8 पैटालिस की हमने बात किया है तो जैसे ही धीरे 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 हुआ है ध्यान देजिएगा कि 45 में से 12 गया कितने डिगरी का परियर्थन हुआ है तेटिस डिगरी का और तेटिस चा कितना होता है शक्तिरी एठारा क्या ठासिल एक शक्तिरी एठारा एक उन्डिस वर नाइंटी एक बन सकता है को सब्सक्राइब का है चलिए आगे ध्या neuen रीजेगा अग्ला टोपिक वह इंपोरेंट है और इंपोर्टिन ही नहीं बहुत इंपोर्टिन है कि कोस्टन को थोड़ा सा हम चेंज कर रहे हैं स्चान को चेंज कर रहे हैं सुटी कर दो लिकाए थी जुँ घंटे मिनट क्या गया यह नुपर कोणर यह दुरी घ्याद करें पॉस्चन लिख रहे हैं यहीं Game द कर रहा है ध्यान दीजे कि दू घंटे 19 मिनट बाद मिनट की सुई रहा है इंपोर्टेन टॉपिक हमने लिख दिया किप पहला कुस्चन ही है कि दू घंट दूसरा हमने लिखा कि 2 गंटे 19 मिनट बार मीनट की सुई पहले के स्थिती में कि इतने डिगरी का पूंड बनाई एक बार ठ्याम देना है गल्ती यहीं पर हो कि पिछला कोस्चन हमने कहा कि दोनों एक देशा था क्योंकि समय ठीक्स का बज़े से बज़े था लेकिन यहां पर दूनों कोस्चन अलग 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 क्यों है ज़रा समझे हैं कि एक ज़दो पर दूरी पूछा है और 2 गंटा 19 मिनट मानते हैं कि मिनट क आगर 12 होगी तो दूर गंटा 19 मिनट कोड होगा जब यह पूरी चकर लगाती हुई एक चकर लगादे एक चकर लगादे तो कितना घंटा एक घंटा दूसरा चकर लगाए ऐक 2 घंटा और फिर कितना मिनट 19 मिनट यह होगा कि नहीं होगा अब दूर यह जितना दूर आप चलते हैं मांग लिजे कोशन करता है कि एक चारसो मीठर का इक गोला का ट्रैक है एक ब्यक्ति आता है पांच चकर लगाता है तो उसने कितना दूरी तैकिया डिस्टेंस पुछा है तो आप करते हैं कि कि चारसो बुने-पां ब्रावर दू किलो मीठर यारं दू rubbing हमने वह इंपा कहा एक दूरी-えsityst पुछा है यारी डिस्टेंस निकालनाइक इसनने कितना डिस्टेंस डिया अब आको पता है एक धंटा में कितना डिकरी मिनट का सूई एक धंटा में गितना डिरी समय के कुन बनाती है।abilir धिंतनी बता की बात किया है। धूर फtsåंडी distinct पूर यह और02 के और 100 मिंलेते फेलlarda फेली। बडरक節 काड़ हमें अश्डीश दूर्प संब्सक्राइगा। आसां हो गया सहथा। कि distance पूछेगा पूरा का पूरा कवर करेंगे लेकिन यह पूछेगा कि 2 गंटे 19 मिनिट बाद पहले की स्थिती में कितना डिगरी का पूर पाएगी यहां दिजे कि पहले अगर 12 पे है और 19 है यहां पे अगर 3 होगा यहां पे 4 होगा तो अब कहां पे चली गई होगी यहां और पहली की स्थिती में अब दूरी पूछा है एंगल पूछा है तो एंगल सिर्फ यहीं न बनेगा 19 मिनिट वाला यारी कितने डिगरी का कोण बनाएगी तो क्या कहेंगे कि 19 मुने च्वा बराबत 114 डिगरी दूसरा वाला कोश्चन टैंसर और पहला वाला कोश्चन का अब आगे जरा थ्यान दीजेगा कि हम पड़ें घंटे की सुई के बारे में एक्टम ध्यान देने वाली बात है यह अगला हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा घंटे की सुई के बारे में यह जो घंटे की सुई है कोश्चन लिखते हैं डिरेक कि दूर 12 एम से 8 दस एम तक घंटे की सुई द्वारा बनाये गये कोण यह दूरी ग्याद परे घंटे की सुई द्वारा बनाया गया कोणिये दूरी ग्याद करें कोश्चन इंपॉर्टेंट है कोणिये दूरी ग्याद करें हम दे लिखा दू घंटा दू बज़ के 12 मिनट से 8 बज़ के 10 मिनट एम है तो फुर्वाहन की बात हो नहीं है ठीक है घंटे की सुई कितने डिगरी का कोश्च बनाएंगे या कितने दूरी कौणिये दूरी प्ताइक करेंगे एक ही बात है अब हमने कहा आप से एक बात ध्यान दिखेंगा घंटे की सुई चली कितनी है दू बारा से आठ दस जाते जाते आपसे पूछा जाए कि ये कितना घंटा कितना मिनट चली है तो क्या कहिएगा थी दू बारा से तीन बारा एक चार बारा दू 5 बारा थी चो बारा ह MissionCh37,125 और 8 बार च्वरॉण यह कहिएगा कि आप कहेगा कि सर दू बारा से आठ बारा जाते जाते यह कितना घंटा चल चुगी है छो घंटा कई है कि नहीं कि लिए लेकिन हमने बात इसका किया है आठ बच के दस मिनट की और हमने लिया कितना है आठ बच के बारा यारी हमने कितना जादा लिया है दू ज ज्यादा लियर घंटाएंगे तम आठ बच के दस मुन्यट होगा, तो क्या करेंगे, कि 6 घंटा से 2 मिनट कौन, ये भी बात होगा, अब घंटा की सुई के बारे में हमको बताइए, कि घंटा की सुई एक घंटा में कितने डिगरी का कोन बनाती है, तो जब 12 घंटे में 360 अब घंटा की सुई एक मिनट में कितने डिगरी का कोन बनाती है, एक बटा दू डिगरी का, तो दू मिनट में कितने डिगरी का कोन बनाएगी, दू बटा में दू, यानि ये वाला एक और ये वाला 180, और 180 में से एक जाएगा कितने डिगरी का कोन बनाएगी, 189 डिगरी क कितने डिगरी का कुण बनाएगे तो 189 डिगरी का चलिए जरा ध्यान दीजेगा हम अगली बातों पे आते हैं अगली बाते आपको बताते हैं कि कोश्चन को चेंज कर दिये दूबार एम को हमने चेंज कर दिया कर दिया हमने स्ताथ पी एम से लेकर 11 बज़ के 5 एम या पी एम है पी एम कर दिये यहां भी पी एम कर दिये घंटे की सुई द्वारा बनाया गया कोण क्या कहिएगा एक दम असान भासा में कि हमने क्या हां से कहां पूछा है स्ताथ एम से एक आरफ एम पे जाते हैं कितना घंटा घंटा चली होगी जादा नहीं सर चार घंटा चली होगी असानी से कहें कितना घंटा चली होगी तो चार घंटा और कितना चली है तो पांच मिनट कितना मिनट मेरे भाई तो सिर्फ और सिर्फ पांच मिनट यानि कितना चली है तो चार घंटा पांच मिनट यहीं ला कहेंगे कि जब ज़्यादा चली है पुलस कम चलती क्या कर देत और यह मीनट है, क्या है यह मीनट है, अब घंटा की 101 मिनट में कितना डिगरी का कोड़ बनाती है, हमने पढ़ाया था, एक बटा दू डिगरी का, पांच मिनट में कितना कोड़ बनाएगी, तो पांच बटे दू, यानि कितना हो जाएगा बागो, 120 पलस 2.5 वराबर 122.5 दि सब्सक्राइब करें, वीडियो अगर पसंदे, लाइक भी करें, हमको मोटिवेशन मिलता रहे, अपना सुछाओं हमें देते रहे, कॉमेंट जरूर करें, जितना पढ़िया से पढ़िया कॉंटेंट होगा, हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे, बिल्कुल इसके लिए आज का आफरी हमारा टॉपी क्या है, एक कोस्टन आता है, भ्यान दीजेगा, बाबु, कि घंटे की सुई और मिनट की सुई के बीच का कॉन, माली ये कोस्टन कुछ लिए लिखते हैं, कि घंटे और मिनट के सुई के बीच का कौन जाता है, पुखें कि घंटे और मिनट के सुई के बीच के कौन जाता है, कि घंटे और मिनट की सुई के बीच का कौनमाली ये लिग्वान दीजेगा, कि 7 बज के 7 दस बजे ध्यान दिजे 7 दस बजे घंटे और मीनट की सुई के बीच कितने दिगरी का कुण बनेगा घंटे और मीनट की सुई के बीच कितने दिगरी का कौण बनेगा कितने दिगरी का कौण बनेगा हम दे पोसंट दिए कि 7-10 बजे घंटे और मीनट की सुई के बीज की तिने डिगरी का गोण बनेगा ध्यान देने वाली बात ये हैं कि 7-10 पईसे होगा एकदाम इंपोर्टेंट बात हमारी है समझेगा एकदाम इंपोर्टेंट बात आसान भाता है कि यहां पे बारण 6-3-9-1-2-4-5-7-8-10-11 ध्यान दीजेगा आप कहिएगा कि सरकोष्चन इतना आसान एकदाम आसान है बिल्कूल आसान है ध्यान दीजेगा कि वह लेके पॉइंट पे कि हमने कहाँ 7-10 बजे 7-10 का मतलब समझते हैं तो जब 7 बजा होगा तो घंटे की सुई यहां पे और मीनट की सुई यहां पे होई कि नहीं दोगी अब जैसे ही 7-10 बजा होगा यह मीनट की सुई कहां आगी होगी यहां पे और घंटा की सुई कहां आगया होगा यहां पे आपसे क्या पूछा है तो इसी के बीच का खूण न पूछा है कि ये वाला खूण कितने डीडी का बनेगा पूछा है कि नहीं पूछा है एकदम इंप्वर्टेंट बाते हैं सारी बाते आपको समझनी है कि एकदम इतना आसान कोश्चन इतने आसानी से कईसे बनेगा खुसे सब्सक्राइब एक गसे इतना रजाए पुसे म आखी, इतना फुसिछ इतना असानी से सबंगे ये किस्टेशिट पे ध्यान दीजेगा। असानी से समझमेगा जाए तो ध्यान देना है कि हमने लिखा क्या है वाबु पूस्चा में इस्ताथ दस बचे हैं हमने कहा है जो घंटा की जो सुई है ये भी कुछ दूरी तयकी है और ये जो मिनत की सुई है ये तो फिक्टाइकी दस दूरी तयकी है अब अगर आपसे हम ये बात कहें कि ये दूरी तय नहीं करती तो ये कितना डिगरी का एंगल बनता तो दोनों के बीच कितना समय हुआ है देखेंगे तो तो साथ के मतलब कितना मिनट होता है बागु पैंटीस मिनट होता है कि नहीं होता है और दस हो ही रहा है ये भी बात कर सकते हैं कि 10 हो रहा है यानि कितने मिनट का अंतर है तो यह दूनों के बीच में अगर यहां पर सुई होती तो कितने मिनट का अंतर होता तो 35 में से 10 जता क्या कहते कितने मिनट का अंतर होता मेरे भाई 25 मिनट का अंतर होता ठीक है अब सुई ज्यादा चली है यह ज्यादा चल है तो देखान दीजेगा कि यह सुई कितना मिनाट चला है दस मिन गंटा की दिखरल्य शना और धंटा की एक मिनेट में कितना डिगरी गर बनाती है एक वॉत में 20 καट दो डिगरी का तो दस मिनेट मेंकितने बेज़ के असान कहा हैuç असान करने से पहले एक कुश्चन और दिखीएगा कि एक कुश्चन हम लिखें हैं 7-10 के बजाय दू-20 लिखते हैं कोश्चन क्या लिखते हैं, साथ दस के बजाए, कोश्चन बदल देते हैं, और करते हैं कि दू बीस बजे, घंटे और मीनट के सुई के बीच का कोण्ड निका लेगा, दू बीस कहने का तत्वर क्या है ज़रा समझेगा, इसी फिगर पे आपको संजाते हैं कि जब दू बजा होगा कितना बजा होगा बाब दू ऐसे होगा अब 20 यानि ये जो घड़ी की सुई है ये 20 मतलब मिनट की सुई यहाँ पे पहुँच चुकी है अब घंटा की सुई भी चली होगी की नहीं चली होगी कुछ तो दूर चली होगी यानि जो पहिले यहाँ पे थी और हो सकता है कहाँ पिया जाए यहाँ पिया जाए यानि इस बर क्या हुआ है कि एंगल काम हुआ है बतलब जो अगर माल लीजिए कि घाड़ी के घंटा का सू यहाँ होता और मिनट की सुई यहां होता है, दू पे 10 होता है, चार पे कितना होता है, 20 मिनट होता है, तो क्या कहते है कि दूनों के बीच कितने डिगरी का एंगल बनेगा, तो 20 में से 10 जाएगा, कितने डिगरी का एंगल बनेगा, क्या कहते है, 10 डिगरी का, यह 10 मिनट, कितने मिनट चल अगर यह सुई 20 मिनट चली है तो घंटा की भी सुई कितना मिनट चली है यानि कितने डिगरी का एंगल बनेगा तो यह जब 10 मिनट का अंतर है तो यह कहेंगे कि यह कितने डिगरी का एंगल बनेगा 10 मिनट छे अब पलस कितना डिगरी हेवा हूँ तो ये 20 है ये 20 मिनट चला है याली क्या करेंगे 20 बटा दू अब पलस नहीं ची अब नीचे आ रहा है तो माइनस न करना होगा मेरे भाई तो क्या करेंगे माइनस और 10 चाका 60 में से 10 जाएगा कितने डिगरी कैंगर बनेगा 50 अब इतना करने क्या वह सकता नहीं था ध्यान दिजेगा कुछ कोस्चन लिखते हैं ध्यान दिजेगा कि कोस्चन इस तरीके कर से बनेगा इतना घड़ी बनाएंगे क्या एक्जान में समय है क्या पेन उठाएंगे पेपर उठाएंगे नहीं कुछ नहीं उठाएंगे नहीं पेपर उ पूछ नहीं करना है हमारी बातों को कि वोल समझना है कि दूबजा है यानि दू बजे अगर मिनट की सुई रहेगी तो कितना पर रहेगी? कितना मिनट को रहा होगा? 10 या फिर कहें तो दू तू तू ने 5 कितना होता है? 10 इसको घटाएंगे, क्या करेंगे? इसको घटाएंगे यहाँ भी वही काम कि 7 तू ने 5 क्या हो गया? यहाँ भी वही करेंगे कि 3 गुने 5 कितना होगा? 15 और किसको घटाएंगे? 30 को चलिए घटाते हैं जरा ध्यान दिजेगा कि 10 में से 20 गया कितना होगा? माइनस 10 35 में से 10 गया कितना होगया? 25 और 15 में से 30 गया कितना होगया? माइनस 15 एक बात बताएं, यह माइनस का रूर बहुत बड़ा है, देखा जाए तो, और देखा जाए तो कुछ भी है, अब क्यों बड़ा है और क्यों नहीं है, जरा इसको समझेगा, एकदम आसानी से, कोई दीकत नहीं होगा, खोई हो चाहिए, कि एक मिनट, यह मिनट में हमने तोड यह मिनट में तोड़ा, यह कितना आया है, मिनट में आया है, अब एक मिनट में, हमारी बातों कोई दम समझेगा, कि एक मिनट में, घंटे मिनट की सोई, कितने डिगरी का कोण बनाती, एक मिनट में, छे डिगरी का, दस मिनट में कितने डिगरी का कोण बनाएगी, दस मुन और कितना घटाना है तो यहां पर बाध में क्या दिया है 20 औरStore I am यहां पर वहीज़ा है कितना मेरे भाई 25 एक मिनट में एंगल कितने डिषे च्छे डिग्री का 25 मिनट में 25 गुना छे पलावस अब पलावस क्यों यह माइनस बने यह क्या करेंगे पलस करेंगे और कितना तो यहाँ पे कितना है 10 बटे दूर यहाँ कितना 5 कितना हो जाएगा बाबू कितने डिगरी का अंगल बनेगा बनेगा कि नहीं बनेगा ऐहाँ पर ध्यान देना है 15 में 30 को घठाए कितना अगया वाहू क्या करेंगे 15 होना 6 कितना करेंगे कितना है यहाँ पर 30 और 30 वटेश दूर करेंगे कितना होगा पंद्र और पंद्राच्छा का नवब और नवब बेसे पंद्रा गया कितने डिगरी का अंगल बनेगा मेरे बहुत कि असान वसान एक दू को सदेखते हैं फिर चलेंगे अगले दिन नेक्स टॉपिक को पढ़ेंगे तो एक दू को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कोशन हमने कहा कि तीन पंद्रा पे घंटे और मीनट की सुई का बीच का पूँँँँँ अगला कोशन हमने कहा दिया ज्यान दीजेगा एक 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 बाते सिखने को मिलती है ज्यान दिजेगा कि पांच पचीश में घंटे और मीनट की सुई का पीच का पूँँँँ अब सुन्य पोजिटीव होता है कि निगेटिव होता है तो पुजिटीड ना ही जो पोलस करते और तो छे से तो धेकर पहले हम क्या करते हैं घटाने के बाद इसमें छे बूला करते हैं तो आप जानते हैं कि जीरो में छे से मुथा करें नहीं है तो क्या करेंगे बागू जब ये सुना गया तो पलस परे चाहे- पर्ता है सिर्फ सिर्फ कितना करेंगे कितना बचा है 15 यानि 15 में दूर आधा, क्या घ्यां आगया सुन्य कितने डिगरी का बचीस तो यह कितना है पचीस अब पचीस सब बठाव मत्बट कितने दिगरी के पूर बनेगा तो बाराओ पॉइंट पाँच दिगरी के एक दम असानी से कोई दिखत नहीं कोई लोचा नहीं को सब्सक्राइब अब ध्यान दिए तीसरी बात है कि हमने लिखा है दूपच्पन का मतलब क्या हुआ कि दूपच्पन को घटा दिये माइनस 45 कितना हो गया माइनस 45 अब कितने टिगरी का एंगल बनेगा तो क्या कहिएगा कि सर हमको पता है कि 45 गुने 6 करेंगे और माइनस नहीं तो माइनस करेंगे और कितना माइनस करेंगे 35 बट defence कर दीगरी फिर कहिएगा कि 45 गुना 6 करेगा सब 270 डिगरी और 55 बटा दू करेगा 27.5 डिगरी घटाएगा तो बचेगा हमारा 242.5 बचेगा कि नहीं बचेगा अब जैसे ही 242.5 कहिएगा और एंसर कर दिजेगा असानी से कि एंसर कीतना होगा 244.5 लेकिन नहीं बचेगा यही तो प्रब्रम होता है यही तो प्रब्रम होता है क्यों जरा समझेगा कि दू पच्पन हो रहा होगा घड़ी का द्री से क्या होगा ध्यान दिजेगा घड़ी का द्रीष से क्या होगा घड़ी की सुषिती में होगी फीकिश मैं एक बात बताएं घंटे की सुई के अगर बात किया जाए तो यह मिनत की सुई कितने पे और घंटे की सुई लगणफी दीधा और यह वाला एंगल है कितना है दूरह 182.25 लिगरी तो बताइए ये वाला एंगल एंसर हो सकता है कि नहीं हो सकता है हो सकता है ना ये वाला भी तो एंगल एंसर हो सकता है तो एक बात हमारा ध्यान दीजेगा कि जब आप से केवल घंटे और मीनट की स्वी का बीच का कोण पूछेगा तो हमेशा answer जो होगा उन 180 degree से छोटा होगा घंटे और मिनट की स्विंग का बीच का कोण पुछेगा तो उसका answer हमेशा 180 degree से क्या होगा तो छोटा होगा यानि answer कितना होना चाहिए 180 degree से क्या है बड़ा है यानि answer क्या होना चाहिए तो क्या करेंगे मेरे भाई कि 360 माइनस 242.5 अग घटाएंगे तो होगा 5 9 में से 2 या 7 5 में से 4 या 117.5 बढ़ सकता है कि नहीं बन सकता है एक दाम आसानी से ये एंसर कितना होगत 180 डिग्री से छोटा होगत लेकिन जैसे ही कोस्चन को चेंद कर दिया घंटी और मीनट के स्वी के बीच का परावरतित कोण निताले का परावरतित कोण निताले ठीक है सिंपल अगल पूछेगा केवल कोण पूछेगा एंसर हमेशा 180 डिग्री से छोटा लेकिन जैसे ही परावरतित कोण यादि reflexive angle की बात करेगा परावर्तित कौन यादि किस angle की reflexive angle की बात करेगा तो हमेशा ध्यान दिजेगा कि उसका answer 180 से क्या होगा ज़्यादा होगा यादि reflexive angle की बात करेगा तो answer कितना हो जाएगा 242.5 तो चलिए आज हम लोग यहीं पर कलास को समाप करते हैं आप लोग इस वीडियो को देखें सुरू से अनतक लाइक करें सेयर करें और सबस्क्राइब करें मजा आए कॉमेंट करें जो भी सुझा हो हमें दें आपके लिए एक बेहत्रिन कॉंटेट लेगा अगली बार हम हाजित होंगे फिर एक नए वीडियो के साथ आज यहीं पर कलास को समाप करते हैं जाए है